आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। देखिए दोस्तों, Amazon पैतरों पे पैतरे चलाता जा रहा है। यहां पर फ्यूचर ग्रुप की डील को किसी तरह से ना हो पाए उसके लिए सारी अटकलें लगाने की कोशिश कर रहा है Amazon. इस वीडियो में बात करेंगे सीसीआई की अपडेट की और जो नई डेट आई है सुप्रीम कोर्ट की दिसंबर 8 की, उसके बारे में भी व्याख्या की जाएगी। देखिए यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने सारे डॉक्यूमेंट्स देखे हैं और डॉक्यूमेंट्स इतने ज्यादा क्वांटिटी में सबमिट किए गए हैं दोनों पार्टी के द्वारा, और साथ साथ में स्पेशल लीव पिटीशन फाइल कर दिया गया है Amazon के द्वारा, जिसमें हाईकोर्ट ने, दिल्ली हाईकोर्ट ने सीसीआई को इंस्ट्रक्ट किया है दो हफ्ते के अंदर अपना रिजल्ट डिक्लेयर करने के लिए। उन्होंने कहा यह प्राइवेट ट्रांजैक्शन है, इसमें यहां पर इतनी हबड़ तबड़ नहीं होनी चाहिए, सीसीआई की पिटीशन को रोकने की बात कर रही है। अब यहां पर सीधा सीधा है, वो मान रहे हैं कि उनके ट्रांजैक्शन में गलती है। ये बात समझिए, जो उन्होंने फ्यूचर कूपन की डील की है वो सारे के सारे एविडेंस सबमिट किए गए हैं और उसमें इंटेंट कुछ और था, सीसीआई के अप्रूवल के लिए बात किसी और चीज की की गई थी। तो इस सब के चलते हुए यहां पर वी डू नॉट एग्री कि ये private transaction should not be under scrutiny. Any transaction FDI violation is not above nation. Nation का लॉ है, नेशन में अगर आपको बिजनेस करना है तो आपको उसके लॉ को फॉलो करना पड़ेगा। That is a simple view जो हमारे हिसाब से हमारे मित्र अमित जी ने लॉ के रेफरेंस में यहां पर बताया है। जैसा भी होगा हम आपको कीप you posted. साथ साथ में फ्यूचर ग्रुप के एम्प्लॉयज ने पिटीशन फाइल किया है जिसमें बताया है सत्ताईस हजार डायरेक्ट जॉब और साठ हजार इनडायरेक्ट जॉब यहां पर दिक्कत करेंगी and people will come on the road अगर उनकी जॉब खत्म हो जाती है, अगर ये डील नहीं होती है तो। एनफोर्समेंट डायरेक्टर ने कंफर्म कर दिया है, this is the latest update. CCI उन्होंने ग्रीन लाइट दे दिया है एनफोर्समेंट डायरेक्टर ने that CCI can revoke the deal. This is a very king information from our sources. यहां पर जो लेटर गया है एनफोर्समेंट डायरेक्टर से पूछा गया था सीसीआई के द्वारा क्या करना चाहिए इस हालत में, सीसीआई को उन्होंने कहा है yes this appears to be in violation और यहां पर you can revoke the deal. Waiting for what, ये अभी तक हमें समझ में नहीं आया है। कल की लेटर मिल चुका है ये और अभी भी आज सीसीआई का कोई ऑफिशियल न्यूज नहीं आया है। वी आर एगरली वेटिंग, जैसे ही कोई सीसीआई का स्पेसिफिक अपडेट आता है इसमें we will keep you posted. और यहां पर जैसा आपको पता है सीसीआई को जो एविडेंस दिए गए हैं, रवि धारीवाल जी ने बताया है दोनों के स्ट्रेटेजिक राइट को हाइड किया गया है यहां पर इन्होंने Amazon ने। आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की अगर बात करें, दैट टॉक हैज पॉज्ड, कल की बात बंद हो गई है अभी यहां पर। Amazon is not willing, क्योंकि Amazon यहां पर चाह रहा है किसी तरह से और डिले हो, क्योंकि उन्हें भी पता है फ्यूचर ग्रुप और रिलायंस की डील होकर रहेगी। यहां पर सिर्फ डिले, डिले का टैक्टिक चल रहे हैं, जिस वजह से ये काफी सारा खर्च करते हैं अपना यहां पर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के लॉयर्स के साथ में।
Reliance is willing to buy all the stock from Amazon, जैसा कि डील के टाइम पर भी इन्होंने ऑफर किया था और इनफैक्ट उनके मांगे हुए प्राइस से ज्यादा पर उस टाइम पर उन्होंने ऑफर किया था, बट अब ये डिले हो गया है, तो इसकी वजह से रिलायंस भी इंटरेस्टेड नहीं है इतना ज्यादा यहां पर इनको प्रीमियम देने के लिए। ऑप्शन फॉर कोर्ट यहां पर 8 तारीख को जो डिस्कशन चलेगा उसमें उम्मीद लगाई जा रही है कि ये यहां पर अच्छा रिजल्ट देंगे, स्पेसिफिकली जो एम्प्लॉयज हैं और जो लेंडर्स हैं और जो शेयर होल्डर हैं उनके लिए। Amazon का पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर नहीं हो रहा है, चाहता क्या है आखिर, क्योंकि Amazon एक तरफ यहां पर ऑफलाइन डिस्कशन कर रहा है आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए और दूसरी तरफ हाई कोर्ट के फैसले को, हाई कोर्ट के इंस्ट्रक्शन को पिटीशन फाइल करके डिले कराने की कोशिश कर रहा है। जो सीआईटी का पिटीशन है, जैसा आपको पता ही है, यहां पर बताया गया है 2 हफ्ते के अंदर सीसीआई को अपना रिजल्ट देना है और उनके पास सारा असला है अब सीसीआई के पास में इस डील को कैंसिल करने के लिए फ्यूचर कूपन और Amazon की। दोस्तों अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, please hit the subscribe button. हमारी रिकमेंडेशन शुरू से फ्यूचर ग्रुप के स्टॉक्स को सारा को होल्ड करने की है और एवरेज करने की है। देखिए यहां पर 50 रुपए के ऊपर अभी भी भाव चल रहा है। आज कुछ स्टॉक मिले जुले असर रहे हैं, आज यहां पर खुला ऊपर था बट बंद होते होते एक रेड कैंडल बनी है Future Retail में। एफईएल इंटरेस्टिंगली एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया है और बुलियन बैंड के मीन लेवल पर आ गया है, यहां से ऊपर जाने की शुरुआत करेगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज भी अभी भी प्रेशर में है ओवरऑल अगर देखा जाए तो। ये सारे के सारे स्टॉक आप चाहें तो अपने पोर्टफोलियो में जरूर बना के रखिएगा। 5% का नियम हमेशा ध्यान रखिए। प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर और हमारे साथ जुड़ना तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।